हलो दोस्तों वेलिकम बैक टू नीव वीडियो उमीद करते हैं आप सब भी बहुत ही अच्छ होंगे दोस्तों आज की इस इंट्रस्टिंग वीडियो में मैं आप लोगों को आरेश्ट वानेट के बारे में बताने वाला हूं प्लस आरेश्ट वानेट आपको आल कलर आप्श आज की इस इंट्रस्टिंग वीडियो को शुरू करते हैं बात करते हैं आरेश्ट के बारे में अगर चैनल पर पहली बरा है तो सबस्क्राइब करना बिल गयकरन को आउन कर लिजेगा ताकि इसी ही इंट्रस्टिंग वीडियो के नोटिफिकेशन पर आप तक पहुंचते रह सके हैं तो चली दूस्तो आज की इस इंट्रस्टिंग वीडियो को शुरू करते हैं बात करते हैं आरेश्ट के बारे में सबसे पहले दूस्तो बात कर लेते हैं इस बाइक के प्राइस के बारे में कि आरेश्ट आपको क्या प्राइस देखने को मिलती है अब आप आप जो है एक्सुरूम प्राइस देखने को मलती है दोस्तों आरे शोनेट एक्सुरूम प्राइस अरॉड वल्लेक सेवेंटी ठौजन एक लाग सत्तर अजार रुपए के आसपास के आपको ये बाइक ऑन रूड प्राइस देखने को मिल जाती है बात कर लें और रोड प्रेस के आत्यदी के बारे में तो मैं आपको क्लियर करते हैं तो हरी कि इस प्रेजिशिव और प्रेस में थोड़ा सा दिफ्रेंस होता है क्यों कि हरी के आट्यों इंसरेंक्ट चार्ज जैसे फरक होता है यह बाइक हमारे ढरे रहपूर शत्तीजचर में अन रोड प्राइज अरौन 2,5,000 रुपे 2,5,000 रुपे के आसपास कि आपको ये ओन रूट प्रेस देखने को मिल जाती है बात कल इसके कलर ओप्शन के बारे में दोस्तों RH200 में आपको number of 3 कलर ओप्शन देखने को मलता है एक आपको बाइक में वाइट कलर देखने को मलता है जो कि काफी जादा अच्छा लगता है दूसरा आपको बाइक में रैड कलर ओप्शन देखने को मलता है रैड कलर ओप्शन भी काफी जदा अच्छा है और सबसे इंपोर्टन और सबसे बहतरी जो कि आपको पता है जिसे हम ब्लैक भी कहते हैं काफी सारे लोग मैंने सुना पकी यह black color है यह आप लोगों को इसमें देखने को मिलती है मतब number of three color option आपको RS में मिलता है अब इसमें कौन सा color option आपको सबसे जादा अच्छा लगता है आप comment करके ज़रू बताइएगा मेरे इसाब से gray color option जो है वो best है चलिए बात कर लेते हैं अब इस bike की lighting के बारे में friend में दोस्तो bike में आप देख पाने की bike में आपको सबसे पहले LED जो DERA light है वो हमें इस bike में देखने को मलती है जो कि यह काफी जादा अच्छी लगती है और bike का look भी बढ़ाती है main light में bike में आपको dual halogen projector light जो है वो आपको देखने को मल जाएगा अब obviously बात है दोस्तो bike में आपको halogen projector light है तो light की जो illumination है वो भी आपको काफी बहतरिन मिलेगी आपको कोई extra fog light लगाने की जो need है bike में नहीं है बिल्कुल भी जोरत नहीं पड़ेगी आपको कोई भी extra fog light लगाने की तो ये भी आपको bike में काफी चीचीच मिल रही है बात कर ले दोस्तों इस bike के front suspension के बारे में तो फिलाल अभी तक bike में आपको telescopic suspension देखने को मिला है बट मुझे उमीद है कि आने वाले समय में company जो है इसे अपडेट करके युए जी आने के upside down जो suspension है वो आपको bike में देने वाली है बात कर ले दोस्तों इस bike के braking के बारे में braking में दोस्तों bike में आपको special feature में dual channel anti-lock जो braking system हो आपको bike में देखने को मलता जी अब दोस्तों बात कर लेते हैं इस bike के tire size के बारे में तो front में आपको bike में 180 सौसी की जो tire size हो आपको bike में मिलेगी बात करें अब इस bike के engine specification के बारे में engine type में RS में आपको one double nine point five सिजी का liquid cool triple spark plug four volvo single cylinder जो engine हो आपको इस bike में देखने को मिल जाता है बात के लिए power and torque के बारे में दोस्तों RS 200 में maximum power में around 24.5 के असपास की PS4 देखने को मिलती है and maximum torque में around 18.7 के असपास का जो need intermittent torque है वो आप लोगों को bike में देखने को मिल जाएगा मतलब bike में आपको power range जो torque है भाई वो भी काफी अची देखने को मिल रही है दूसरी company से compare करोगे तो काफी अची जो power है यहाँ पे दी गई अपनी RS 200 में cooling system में liquid cool engine आता है fill system में bike में FI आता है जिसे fill injector भी कहते है bike की bore size 72 mm की है stroke size 49 mm की है ठीक है वाल्व सिस्टम SOS से engine मिलता है bike में आपको 6 gear देखने को मिलेंगे और bike में आपको normal weight multi plate जो clutch है वो हमें RH 200 में देखने को मिलेगा बात कर लेते हैं इस bike के mileage plus performance के बारे में mileage भी दोस्तों आपको बताना चाहूंगा यह bike around 40 के असपस का mileage निकाल कर देती है अलाकि 40 बड़ा मुस्किल है 35 तो निकाली देगी फिर depend करता आपके राइट करने के तरीके पर काफी सरे लोगों को मैंने देखा 40 भी यह निकाल देती है क्योंकि वो काफी अच्छी तरीके से राइट करते हैं ठीक है बात कर लेते हैं दोस्तों अब इस bike के mileage sorry top speed के बारे में तो 140 km से 150 है और 0-100 में इस bike को लगबग 9.92 सेकिंड लगते है रियर की तरफ में bike में आपको tail light जो है वो LED देखने को मिल जाती है रियर में आपको bike में लगबग 130 70 के स्पास की जो tire size है वो आपको bike में देखने को मिल जाती है साथ में अब इस bike के स्पीडॉमिटर के बारे में यस Dad चाहरे में आपको शोई की वारे में आपको बताना चाहँगा आने वाले समय में कमपणी इस पे जो गेर इंडिकेटर है वो भी एक करने वाली है RS 2008 की seat height है around 810 mm की wheelbase है 1345 mm का car weight है 166 kg का fuel tank capacity लगबग 13 liter के आसपास की आपको बाइक में मिल जाती है पाइक दूस्तों आप लोगों को RS 2008 कैसी लगती है नीचे comment section में comment करके जरूर बताएएगा अस उम्मीद करते हैं आपको छोटी से इंटरेस्टिंग वीड़ों तो अच्छी लगई होगी वीड़ों चलेगी लाइक करिएगा चैनल पर पहली पर रहे तो सबस्क्राइब करिएगा मिलते हैं फिर नेक्स जुन में love you all जैहिन मदे मातरम